Hello friends, welcome to Pharma Medicine YouTube channel. Subscribe now. Video like, comments and share please. Kojic acid से स्किन बने बेदाग और चमकदार, चेहरे पर निखार बना रहे और त्वचा चमकती दमकती रहे, इसके लिए हम क्या कुछ नहीं करते। चाहे बाजार में आई कोई भी नई क्रीम हो या कोई और प्रोडक्ट, शायद ही कोई कुछ हो जो हमारी नज़र में ना आया हो। बढ़ती उम्र, प्रदूषण और सन एक्सपोजर के वजह से हमारी स्किन डार्क और डल हो जाती है। बाजार में प्रोडक्ट्स की भरमार है और इन्हीं में शामिल है kojicacid का। यह नाम शायद आपने सुना भी नहीं होगा। आइए जानते हैं इससे जुड़ी कुछ खास बातें। kojicacid का उपयोग मुख्य रूप से त्वचा देखभाल उत्पादों के रूप में किया जाता है। kojicacid एक प्रकार का एक्सफोलिएटिंग एजेंट है और यह मृत त्वचा कोशिकाओं, तेल, गंदगी को हटा देता है। यह मेलेनिन उत्पादन को कम करने में सहायक है। kojicacid का उपयोग। kojicacid का उपयोग अक्सर स्किन पिगमेंटेशन हटाने के लिए किया जाता है और आपको इसका विवरण कई प्रकार के कॉस्मेटिक उत्पादों में मिल सकता है, जैसे पाउडर, सीरम, क्रीम, क्लेंजर। एक, काले धब्बे को दूर करने में है सहायक। उम्र के धब्बे या निशान को हल्का करने के लिए इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। स्किन लाइटनिंग इफेक्ट्स के अलावा kojicacid में कुछ रोगाणुरोधी गुण भी होते हैं। यह त्वचा में बैक्टीरिया के कारण होने वाले मुहासे के इलाज में मदद कर सकता है। यह मुहासे से पड़े निशान को हल्का भी करने में भी मदद करता है। दो, मेलाज्मा के उपचार में मददगार। मेलाज्मा एक ऐसी स्थिति है जिसमें त्वचा का एक हिस्सा आसपास की त्वचा की तुलना में गहरा हो जाता है। मेलास्मा को हाइपरपिगमेंटेशन भी कहा जाता है। मेलाज्मा आमतौर पर चेहरे पर, विशेष रूप से माथे, गाल और ऊपरी होंठ पर दिखाई देता है और चेहरे के दोनों किनारों पर लगभग समान आकार में दिखाई दे सकता है। त्वचा का रंग भूरा से गहरे भूरे रंग तक हो सकता है। kojicacid के मेलेनिन अवरोधक गुण मेलाज्मा को रोकने में काफ़ी हद तक मदद करते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स जानना भी है ज़रूर। भले ही kojicacid के कई फायदे हैं, लेकिन इसे इस्तेमाल करने में कुछ सावधानियां बरतना भी ज़रूरी है। एक, रिसर्च बताती है कि kojicacid के लंबे समय तक इस्तेमाल से त्वचा ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती है, इसलिए अगर आपकी स्किन पहले से ही सेंसिटिव है तो यह प्रोडक्ट आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। ऐसे में आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।